हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको knock sensor और arduino के connection करना सिखाऊंगा। साथ ही में फ्रेंड्स knock sensor की working को भी बताऊंगा। तो जैसे ही फ्रेंड्स knock sensor के ऊपर हम कुछ इस प्रकार से नॉक करते हैं, बदले में फ्रेंड्स हमको यहाँ पर आउटपुट मिलता है जिससे एलईडी बल्ब ग्लो होता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हमारी वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक arduino लेना है जिसके अंदर हमको कोडिंग को अपलोड करना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक knock sensor लेना है। knock sensor के साथ फ्रेंड्स हमको यहाँ पर तीन Jumper wires को कनेक्ट करना है। ब्लैक को ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है, रेड को वीसीसी के साथ कनेक्ट करना है और येलो को एस के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको knock sensor और arduino के आपस में connection करने हैं। इसके लिए हमको ब्लैक वायर को arduino के ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है, रेड Jumper wire को हमको arduino के वीसीसी पिन के साथ कनेक्ट करना है और येलो Jumper wire को हमको arduino की पिन नंबर थ्री के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक एलईडी बल्ब लेना है जिसको फ्रेंड्स हमको ग्राउंड और पिन नंबर तेरह के साथ कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको ब्लू डेटा केबल को arduino के साथ कनेक्ट करना है और ओटीजी केबल को अपने एंड्रॉयड मोबाइल के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद हमको प्ले स्टोर से arduino एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और इसको कुछ इस प्रकार से ओपन कर लेना है। फ्रेंड्स नीचे मैंने कोडिंग की लिंक दी है, सिंपली आपको लिंक पर जाना है और कोडिंग को कॉपी करके स्क्रीन पर पेस्ट करना है। इसके बाद आपको कोड को कंपाइल करना है और कंपाइल होने के बाद फ्रेंड्स आपको अपलोड बटन पर क्लिक करके इस कोड को अपलोड कर देना है। फ्रेंड्स कोडिंग अपलोड होने के बाद जैसे ही आप knock sensor पर कुछ इस प्रकार से नॉक करेंगे, बदले में फ्रेंड्स हमको यहाँ पर इसमें आउटपुट मिलेगा जिससे एलईडी बल्ब ग्लो होगा। फ्रेंड्स यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और आप मेरे चैनल पर भी नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें।